हेलो एवरीवन, आज हम इस video में देखेंगे zerodha से IPO apply करने की पूरा प्रोसेस। अगर आपके पास कोई Demat Account नहीं है तो मैं zerodha डॉट कॉम की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उस लिंक पे क्लिक करके अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मैं एक video का लिंक दे दूंगी, आप उस video को देख के अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले आप zerodha Kite एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। उसके बाद आप प्रोफाइल सेक्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे IPO का एक ऑप्शन मिल जाएगा। आप IPO पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पे आप पूरा IPO का लिस्ट देख सकते हैं, कौन सी IPO अभी ओपन है और कौन सी IPO अभी क्लोज हो गया है, ये अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं। जो IPO अभी ओपन है उसके पास आपको बीट लिखा हुआ मिलेगा और जो IPO क्लोज हो गए हैं उसके पास आपको क्लोज लिखा हुआ मिलेगा। आप यहाँ पे सभी IPO का लॉट साइज देख सकते हैं। सभी IPO का एक लॉट में कितना शेयर है वो अभी यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि सीगाची इंडस्ट्री में आप देख सकते हैं एक लॉट में 90 शेयर है और पॉलिसी बाजार में एक लॉट में 15 शेयर है। आप जिस भी IPO में अप्लाई करेंगे उसके पास में जो बीड लिखा हुआ है आप उस पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मैं S J S IPO में अप्लाई करूँगी तो उसके पास में जो बीड लिखा हुआ है मैं उसमें क्लिक करूँगी। तो उसके बाद आप यहाँ पे अपना U P I I D डाल देंगे। उसके बाद इन्वेस्टर टाइप पे आप इंडिविजुअल इन्वेस्टर रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पे क्वांटिटी, क्वांटिटी में आप डालेंगे एक लॉट में कितना शेयर है वो आप यहाँ पे डालेंगे। आप शो डिटेल पे क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं कि एक लॉट में कितना शेयर है। तो यहाँ पे एक लॉट में आप देख सकते हैं मिनिमम 27 शेयर है। तो आप यहाँ पे एक लॉट लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे 27 डाल दीजिए। अगर आप दो लॉट लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे 54 डाल देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे कार्ट ऑफ प्राइस में क्लिक कर देंगे। अगर आप कार्ट ऑफ प्राइस में क्लिक नहीं करेंगे तो आपको शेयर अलॉट होने का चांस बहुत ही कम हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन पे टिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे पूरा अमाउंट देख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। अभी 60 सेकंड के अंदर आपके पास एक पेमेंट का नोटिफिकेशन जाएगा। अगर आप phonepe का यूपीआई आईडी डाला है तो आप phonepe ओपन कर लेंगे। उसके बाद आप नोटिफिकेशन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपका एक नोटिफिकेशन आएगा। आप इस पे क्लिक करके अपना यूपीआई आईडी डालेंगे तो आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा।
मैं गूगल पे का यूपीआई आईडी डाला था, इसलिए मैं गूगल पे पे आ गया। उसके बाद आप यहाँ पे अपना प्रोफाइल सेक्शन पे जाएंगे, दाएं तरफ जो ऊपर आइकन है उस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे मैंडेट पे जाएंगे, जहाँ पे वन पेंडिंग रिक्वेस्ट लिखा है आप वहाँ पे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑथोराइज्ड करना पड़ेगा, उसके लिए आप एरो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे ऑथोराइज्ड पे क्लिक करेंगे। ऑथोराइज्ड पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे एंटर यूपीआई पिन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप अपना यूपीआई पिन डालेंगे। उसके बाद आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा और आपका IPO का सबमिशन भी हो जाएगा। कई बार यूपीआई आईडी डालने के बाद भी पेमेंट सक्सेसफुल नहीं होता। अगर पेमेंट फेल होता है तो आप पहले वाला एप्लीकेशन को कैंसिल कर देंगे। उसके बाद आप नया एप्लीकेशन डाल देंगे और पेमेंट कर देंगे तो आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा।